Hello everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए फिर से एक और pick a card reading. और आशा करती हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि नेक्स्ट सेवन डेज, अगले सात दिन कैसे रहेंगे आप लोगों के लिए। सो ये जो रीडिंग है टाइमलेस रीडिंग है, जब भी, भी आप लोग इस रीडिंग को देख रहे हो तो ये रीडिंग आपके नेक्स्ट सेवन डेज के लिए रहेगी। तो यहाँ पे एनर्जीज को चेक करेंगे, guidance देखेंगे आप लोगों के लिए क्या कुछ है और ये भी देखेंगे क्या कुछ यहाँ पर होने वाला है। सो यहाँ पे दो ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं। ऑप्शन फर्स्ट के लिए है यहाँ पे टाइगर एंड ऑप्शन टू के लिए है यहाँ पे डॉल्फिन। तो जो भी कार्ड आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो आप उसको चूज़ कर सकते हैं। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे ये एक जनरल रीडिंग है, सो हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे और हो सकता है ना भी करे। सो आप सभी एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। और अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ रीडिंग स्टार्ट करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, सो अगर आप लोगों ने टाइगर का कार्ड चूज़ किया है सो देख लेते हैं नेक्स्ट सेवन डेज आप लोगों के लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ guidance है, क्या कुछ एडवाइस है, क्या कुछ मिलकर रहेगा आप लोगों को। सो, सारी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे, लेकिन सबसे पहला मैसेज यहाँ पे मुझे आप लोगों के लिए जो मिल रहा है वो ये कि अपनी स्ट्रेंथ को पहचाने, अपनी पावर को पहचाने, खुद को। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आप खुद को क्यों बार बार ही कमज़ोर समझते हो या समहाउ दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हो इमोशनली, या फिर आपको बस you know जैसे कोई इंसान है आपके साथ गलत करता रहता है और आप उस गलत को बर्दाश्त करते रहते हो because आपको खोने से डर लगता है। देखो इस चीज़ को समझो कि खो आप नहीं रहे हो, खो वो इंसान रहा है because वो आपकी वैल्यू नहीं समझ रहा है, वो आपको ग्रांटेड पे ले रहा है। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अपने आप से प्यार करो, अपने लिए डिसीजन लेना सीखो, ओके? नहीं तो आप खाली हो जाओगे भाई अंदर से, फिर किसी को प्यार देने के लिए नहीं बचेगा। तो यहाँ पे कोई आपको ग्रांटेड पे ना लेना, तो इसलिए कहा जा रहा है कि अपनी स्ट्रेंथ को पहचानिए। ऑप्शन फर्स्ट, पता नहीं किसके लिए ये मैसेज, लेकिन चलिए देखते हैं अभी tarot से ऑप्शन फर्स्ट और क्या कुछ है, कैसा रहने वाला है, कैसे रहेंगे next seven days. Timeless reading है, मेल फीमेल देख सकते हैं, कोई भी एज ग्रुप से आप लोग हो तो भी आप इस रीडिंग को देख सकते हो। Please universe guide me for option first. Six of Wands and Two of Pentacles. Okay. Eight of Pentacles, Nine of Wands.
हम्म, बहुत मेहनत करते हो अपने सपनों को पूरा करने के लिए, अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए। अपने साथ साथ आप लोग ऐसे हो जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस अपनी फैमिली को देते हो, अपने फ्रेंड्स को देते हो, लेकिन शायद बदले में हमेशा आपको वो नहीं मिलता। You know आप सबके लिए अच्छा करते हो, आप सबके लिए बहुत सोचते हो, आप you know ऐसी एनर्जीज है जैसे आप सेक्रीफाइस कर देते हो, आप दूसरों की खुशी के लिए you know अपने बारे में भी नहीं सोचते। इतनी सेल्फलेस एनर्जी है, इतना अनकंडीशनल लव आप सबसे करते हो, लेकिन आपका दिल दुख जाता है जब कोई सामने वाला you know आपके साथ गलत करता है, फिर आपको लगता है कि you know अच्छा होना ही बेकार है। कुछ इस तरीके की चीज़ें मैं आप लोग के साथ देख रही हूँ। सो ऑप्शन फर्स्ट अगर मैं बात करूँ कि नेक्स्ट सेवन डेज आप लोग के लिए कैसे रहने वाले हैं, मैं बताती हूँ। कुछ जो चीज़ आपको आगे बढ़ने से रोक रही है ना, बस उसको छोड़ दो, ठीक है। जो चीज़ आपको आगे बढ़ने से रोक रही है वो कुछ भी हो सकता है। आपका अटैचमेंट है, आपको डर लग रहा है, फियर है आपके अंदर, या कुछ भी you know कुछ भी अगर आपको ऐसा है जो आगे बढ़ने से रोक रहा है, यहाँ पे मैसेज ये है कि उसे छोड़ दो। नेक्स्ट सेवन डेज में अगर मैं बात करूँ, काम काफ़ी ज़्यादा रहेगा आप लोगों के पास। इमोशनली थोड़ा सा परेशान चल रहे हो, अपने लोगों को लेके परेशान हो, दूसरों के बारे में सोच रहे हो, दूसरों की फिक्र कर रहे हो। आपके लिए आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, right. So option first next seven days की एनर्जीज कुछ ऐसी है कि कुछ मिक्स्ड इमोशंस रहने वाले हैं। कभी जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया आप उनके बारे में सोच के दुखी हो जाओगे, लेकिन फिर जो लोग आपके पास हैं, जो आपको समझते हैं, जो आपको प्यार करते हैं, आप उनके लिए बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हो जाओगे। तो मिक्स्ड, जैसे मैंने कहा कि एनर्जीज हैं, एक दो दिन थोड़ा सा डिप्रेशन में हो, लेकिन फिर किसी का कॉल आता है चलो पार्टी करने चलते हैं, you know, या सपोज कहीं चलो ट्रिप पे चलते हैं, थोड़ा सा कहीं घूमने चलते हैं, तो खुश हो जाओगे। तो दोनों ही चीज़ें यहाँ पे मैं देख रही हूँ, यानी कि नेक्स्ट सेवन डेज में मिक्स्ड इमोशंस हैं, you know मतलब कभी दुखी हो रहे हो, कभी खुश हो रहे हो, कभी बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहे हो, फिर एकदम से बहुत अच्छा फील कर रहे हो, बहुत ज़्यादा काम भी हो रहा है, कभी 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 कुछ करने का आप लोगों का जैसे मन भी नहीं कर रहा है। तो ऐसी एनर्जीज है। आप लोग को मैं ये सबसे ज़्यादा ये रिकमेंड करूँगी कि थोड़ा सा एनर्जीज़ को अपनी बैलेंस करने की ज़रूरत है। तो आप लोग you know थोड़ा सा मैं कहूँगी कि सुबह उठ के वॉक पे चले जाओ, नेचर में थोड़ी देर वॉक कर लो, और उसके बाद प्राणायाम, ब्रीदिंग एक्सरसाइज ज़रूर करना। प्राणायाम करने से आपकी प्राण एनर्जी बढ़ती है, ठीक है, प्राण शक्ति जिसे कहते हैं, लाइफ फोर्स जिसे कहते हैं। तो वो करोगे तो ओवरऑल you know पूरे दिन के लिए एक सफिशिएंट एनर्जीज आपके पास रहेगी। हेल्थ के लिए भी अच्छा है भाई, एंड मल्टीपल बेनिफिट्स होता है। अभी मैं you know प्राणायाम के बारे में नहीं बता रही हूँ, लेकिन ये आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। ये चीज़ जो है वो यहाँ पर कही जा रही है। इसके साथ में अगर मैं देखूँ तो देखो two of cups and the lovers की एनर्जीज यहाँ पे साथ में आई है।
अगर कुछ टाइम से मुझे कुछ लोगों के लिए एक मैसेज ये भी मिल रहा है कि आप लोग के रिश्ते में प्रॉब्लम चल रही थी, ठीक है, आ, सामने वाले इंसान आ, जैसे बात ही नहीं कर रहे थे या कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट हो गई थी दूसरे लोगों की वजह से आप दोनों के बीच में। अगर लोग, अगर आप लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो तो आपकी जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे वो सॉर्ट हो सकती हैं, बात फिर से हो सकती हैं आप लोगों की। इनकेस जैसे कुछ लोग बात ही नहीं कर रहे थे, बिल्कुल ही नो कॉन्टैक्ट जोन में चले गए थे, लेकिन बात करोगे, चीज़ों को सॉर्ट करोगे, बॉन्ड फिर से स्ट्रांग होगा। ये चीज़ मुझे आप लोगों के लिए नज़र आ रही है। और जिस चीज़ की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी आपके रिश्ते में, शायद वो कोई थर्ड पर्सन था, ठीक है, या दूसरे लोग प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे थे, आप उनसे थोड़ा सा दूरियां बनाओगे, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। कुछ चीज़ों पे बिल्कुल आपकी ऐसी सिचुएशन है कि आप लोग गिव अप कर रहे हो भाई, you know, मतलब मैं और नहीं झेल सकती इन लोगों के टेंट्रम्स, you know, कुछ ऐसा सा मैं यहाँ पे देख रही हूँ। तो ये कुछ यहाँ पे है, जब मैंने कहा ही कि थोड़े मिक्स्ड इमोशंस रहने वाले हैं नेक्स्ट सेवन डेज़ में। यहाँ से और देखते हैं क्या कुछ guidance है, एडवाइस है ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के लिए और क्या कुछ रहने वाला है। The thinking woman, okay, मैंने कहा ही ऑप्शन फर्स्ट आप लोग बहुत स्ट्रांग हो, अपनी स्ट्रेंथ को पहचानो, आप लोग किसी से कम नहीं हो, ठीक है। कुछ लोग शायद आप में ही फॉल्ट निकाल देते हैं अपने आप को सही प्रूफ करने, I don't know, यहाँ पे कुछ टॉक्सिसिटी मुझे फील हो रही है आप लोगों की लाइफ में। जस्ट ये कहा जा रहा है कि उससे दूर जाओ, you know, अपनी लाइफ में प्यार की तरफ, पीस की तरफ आगे बढ़ो। जो लोग आपको नहीं समझते हैं, बेवजह उन्हें अपना पॉइंट प्रूफ करते रहोगे ना तो अपनी ही एनर्जीज को वेस्ट करोगे, ठीक है। जिन्हें नहीं समझना होता वो वैसे भी नहीं समझते हैं, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्डली ये मैसेज मिल रहा है कि कुछ चीज़ें कुछ, कुछ लोगों की वजह से जैसे ब्लॉकेजेस बहुत ज़्यादा क्रिएट हो रहे हैं आपके माइंड में, आपकी I don't know मैं इस तरीके की रीडिंग क्यों कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पे यही कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि पीस, हैप्पीनेस, हीलिंग की तरफ आगे बढ़िए, ठीक है। अपने, अपने आप से प्यार करिए। इसके साथ में फोर्थ चक्रा का कार्ड है, तो क्योंकि कुछ लोगों ने गलत किया है आप लोगों के साथ, तो थोड़ा सा हार्ट चक्रा पे इसका इफेक्ट होता है, पड़ता ही है। जब कोई हमें धोखा देता है, you know, या कुछ भी ऐसी चीज़ होती है, कोई हमसे कुछ बुरा कह देता है, ठेस पहुंचती है दिल को, तो आपका हार्ट चक्रा वीक हो जाता है, राइट। हालांकि उन बात को मैं बिल्कुल भी नहीं कहती कि माइंड करना चाहिए, वो उनका थॉट है, वो उनका परसेप्शन है, आपको परेशान नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि अपने फिर भी जो भी कुछ है अपने हार्ट चक्रा को हील करो, ओके। आप लोग चाहो तो rose quartz, you know, rose quartz मैंने आज नहीं वेयर किया हुआ है, वैसे मैं करती हूँ, तो आप लोग रोज क्वार्ट्स का जो क्रिस्टल रहता है बहुत ही अच्छा है ना, I think सबको वेयर करना चाहिए, because You know कुछ ऐसे crystals होते हैं ना जो सबके लिए अच्छे होते हैं, जो सबको ही सूट कर जाते हैं। रोज़ क्वार्ट्स उनमें से एक है you know rose quartz का मेरे पास you know हमेशा ऐसे ही केस आए कि वो उनको बहुत सूट करे। मतलब कुछ कुछ crystals होते हैं वो किसी किसी को सूट नहीं करते, लेकिन rose quartz I don't think कि अभी तक <laughs> you know ऐसा कोई होगा जिसको सूट नहीं करा होगा। इसकी इतनी सूदिंग, इतनी माइल्ड एनर्जीज होती है, ये सबको ही सूट करता है। आप लोग रोज़ क्वार्ट्स को अपने लिए ले सकते हो, ठीक है। चलिए और देखते हैं यहाँ से क्या guidance है, एडवाइस है। हाँ, crystals परचेज करना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो आप, या फिर मुझे मेल भी कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। Work through your fears. Yes, कुछ डर है आपके मन में, और ये मैंने बहुत ही इनिशियली ही रीडिंग में बोला था कि आपको डर लगता है ये इंसान मेरे जीवन से चला गया तो मेरा क्या होगा, ये जॉब चली गई तो मेरा क्या होगा। पर काबिलियत आपके अंदर है भाई, ठीक है। आप इस चीज़ को समझो, आप डरो नहीं। होल्ड your vision. तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अपने लिए स्टेप लो भाई, सिंपली यही मैसेज मिल रहा है। अपने लिए कदम बढ़ाओ, अपने लिए स्टेप लो, अपने सपनों को पूरा करो, अपने जीवन को, अपनी ज़िंदगी को जियो। जैसे एक ही तो ज़िंदगी है भाई, इसमें भी इतनी टेंशन लेके परेशान होके क्या करोगे। तो खुश रहो। It's time to take action. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये जो समय है ये एक्शन लेने का समय है, राइट। तो यहाँ पे एक्शंस लेने हैं, आगे बढ़ना है और ज़्यादा चीज़ों को डिले नहीं करना है। जो चीज़ें आपके लिए वर्क कर रही हैं उनको साथ में रखना, जो नहीं कर रही हैं वहाँ से मूव ऑन करना है, ठीक है। अभी यहाँ से और देख लेते हैं क्या guidance है। Option first, court, act from your innate wisdom. तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है भाई कि बहुत विजडम है आप लोगों के अंदर, बहुत शक्ति है, बहुत मैं बोलूँ तो विजडम है, ज्ञान है आप लोगों के अंदर, नॉलेज है। शायद ये जो बातें मैं आपको इस रीडिंग में कह रही हूँ ये आपको ऑलरेडी पता होगी, कमी बस कहाँ रह जाती है, एक्शन लेने में, है ना। तो यहाँ पे एक्शन लीजिए भाई, एक्शन लीजिए। ऑप्शन फर्स्ट, आप लोग, अ, काफ़ी अच्छे, जो भी लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, काफ़ी अच्छी एजुकेशन आप लोगों की रही होगी, काफ़ी अच्छा आप लोगों ने पढ़ाई में किया होगा, या फिर क्रिएटिव बहुत ज़्यादा होंगे, किसी चीज़ में टैलेंटेड बहुत ज़्यादा होंगे। ये चीज़ यहाँ पर है आप लोगों के लिए। तो ये कहा जा रहा है अपनी विजडम के साथ आगे बढ़ो, अपनी नॉलेज के साथ आगे बढ़ो, ओके। और देखते हैं ऑप्शन फर्स्ट, आपको you know कोई भी डर नहीं होना चाहिए ऑप्शन फर्स्ट, मैं ये कहूँगी, आपके डर आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। आपको पहचानना है अपने डर को और उनको दूर करना है भाई। आउल एंड आउल्स भी विजडम के लिए ही जाने जाते हैं। Listen to the message of the angels. Wow, तो यहाँ पे आपके लिए इतना प्यारा मैसेज है। एंजल्स आपको गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, एंजल्स आपको मैसेजेस दे रहे हैं। हो सकता है आपको एंजल नंबर्स बहुत ज़्यादा दिख रहे हों इन दोनों, तो बस you know उन सिंक्रोनिसिटीज़ को जानो। मेरे पास बहुत सारे मैसेज आते हैं, पर्सनली डीएम्स आते हैं, मुझे ये एंजल नंबर दिख रहा है इसका मतलब बता दो, मुझे ये सपना दिख रहा है इसका मतलब बता दो। अभी देखो, जब तक मुझे आपकी पूरी करंट सिचुएशन नहीं पता होगी ना, मैं आपको डायरेक्टली नहीं बता सकती कि इस एंजल नंबर का ये मीनिंग है या फिर इस ड्रीम का ये मीनिंग है आपके लिए, because you know very करती हैं चीज़ें। तो you know आपको खुद एक काम करना चाहिए कि आप अपने ही एंजल से पूछो कि you know क्या है इसका मतलब, आप मुझे बताइए, आप मुझे गाइड करिए, मेडिटेट करिए थोड़ी देर, फिर आप इस तरीके से क्वेश्चन पूछे तो फिर जो फर्स्ट चीज़ आपके दिमाग में आए ना, जो फर्स्ट मैसेज आपके दिमाग में आए, राइट, वही आपकी इंट्यूशन है और वही मैसेज है कि वो जो भी चीज़ें आपको आपके साथ हो रही हैं उनमें आपके लिए क्या मैसेज छुपा हुआ है। तो आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिस से ही डेवलप होती हैं ये सारी चीज़ें। तो मेडिटेशन डेली बेसिस पे करो। और मैंने प्राणायाम आपको रिकमेंड किया है भाई, 10-15 मिनट प्राणायाम डेली बेसिस पे ज़रूर करिएगा। ओके, सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोग की रीडिंग। आई होप आप लोग को अच्छी लगी होगी। लाइक ज़रूर कर देना रीडिंग को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपना फीडबैक ज़रूर से शेयर करें ये रीडिंग कितनी रेजोनेट करी आप लोगों से, कैसा लगा आपको ये सुनकर, और नहीं भी करी तो ज़रूर बताना भाई, ठीक है, कमेंट ज़रूर करिएगा। साथ में पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो या crystals लेना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो। लिंक आपको जैसे मैंने पहले बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye. Hello option two, so अगर आप लोगों ने डॉल्फिन का कार्ड चूज़ किया है सो देख लेते हैं नेक्स्ट सेवन डेज, अगले सात दिन आप लोगों के लिए कैसे रहने वाले हैं, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ guidance है, एडवाइस है आप लोगों के लिए, क्या कुछ मिलकर रहेगा, सारी ही चीज़ें इस रीडिंग में देखेंगे। तो यहाँ पे मुझे आप लोगों के लिए एक पहला मैसेज मिल रहा है ऑप्शन टू, वो ये कि अपनी लाइफ में थोड़े से फ़न को ऐड करिए, थोड़ा सा एक्साइटमेंट को, थोड़ा एंटरटेनमेंट को, थोड़ा सा एंजॉय करिए। शायद से आप लोग बहुत ज़्यादा इस वक्त वर्कोहॉलिक हो चुके हो या बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ को एक स्ट्रेस की तरीके से, एक बोझ की तरीके से जी रहे हो। यहाँ पे अगर आप अपने काम को फ़न के तरीके से करोगे, थोड़ा सा एंजॉय करके करोगे, तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। डेली थोड़ा सा वक्त कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ को दीजिए, जैसे आप थोड़ा सा डांस प्रैक्टिस कर रहे हो, थोड़ा सा जुम्बा कर लिया वेट लॉस के लिए, एरोबिक्स कर लिया आपने, या आप थोड़ा सा वॉक पे कहीं दोस्तों के साथ चले गए, या आप थोड़ा सा रनिंग कर रहे हो, जिसमें फिजिकल मूवमेंट हो रहा है। Because बहुत सारी एनर्जीज जिसे स्टेगनेंट हो रखी हैं, तो अगर आप फिजिकल मूवमेंट करोगे तो अच्छे से जैसे ब्लड सर्कुलेशन आपकी बॉडी में होगा तो वापस से आप एक तरोताज़ा, एक फ्रेश सा यहाँ पे कहा जा रहा है कि फील करोगे। थोड़ा सा सन में ज़रूर रहें, सुबह उगते सूरज को you know पाँच मिनट दस मिनट ज़रूर रहें उगते सूरज की किरणों में। और आप लोग सूर्य नमस्कार भी करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। पाँच से छः राउंड्स ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। चलिए अभी और देखते हैं यहाँ पे tarot की हेल्प से ऑप्शन टू कैसे रहने वाले हैं नेक्स्ट सेवन डेज आप लोगों के लिए। ऑप्शन टू, जितना ज़्यादा आप अपने काम को लाइटली फन के साथ करोगे उतना ही अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। स्ट्रेस लेने के लिए बिल्कुल ही मना किया जा रहा है यहाँ पे ऑप्शन टू। स्ट्रेस नहीं लेना है, जो चीज़ अच्छी लगती है वो करो। जैसे you know कुछ लोग को डॉग्स के साथ बहुत अच्छा लगता है, कुछ लोग को बर्ड्स के साथ बहुत अच्छा लगता है, कुछ लोग को कैट्स बहुत अच्छे लगते हैं, राइट। तो अगर कुछ ऐसा, और कुछ लोग को प्लांट्स की केयर करना है ना, प्लांट्स you know उनकी देखभाल करना अपने घर में है या नेचर में वॉक करना, वो बहुत अच्छा लगता है। कुछ लोगों को फिशेस बहुत अच्छी लगती हैं। तो यहाँ पे अगर कुछ ऐसा है आप लोगों के साथ तो ये कहा जा रहा है कि आप अपना टाइम वहाँ पर ज़रूर स्पेंड करें। बेसिकली बस ये कहा जा रहा है कि कुछ ऐसा करो जिससे आपको अच्छा फील हो, ठीक है। चलिए देखते हैं। ओके, सो मैं ये पहला कार्ड लूँगी, नाइन ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। चलो nine of sword, the hierophant. मैंने एक ही कार्ड लेना था लेकिन फिर मैंने ले लिए। चलो और देखते हैं, मैं बताती हूँ ऑप्शन टू। मैं एक बार कार्ड्स निकाल लूँ। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, आपके कार्ड्स खुद ही आ रहे हैं, मतलब मुझे नहीं निकालने दे रहे। <laughs> Two of wands, the empress, page of cups and queen of pentacles. Okay, option two, बेवजह परेशान होते हो आप लोग। मैं सच ही बताऊं, ओवर थिंकिंग करते हो, बेवजह परेशान हो जाते हो। किसी ने आपसे एक बात कही है ना, सपोज किसी ने आपसे कह दिया कि आप बहुत लापरवाह हो रहे हो और आप उस माइंड उस बात को ना अपने माइंड में दस बारी रिपीट कर लोगे <clears throat> और खुद ही उसे सोच सोच कर फिर ज़्यादा परेशान हो जाओगे। यहाँ पे कहा जा रहा है ऑप्शन टू कि अगर आपसे कोई कुछ कहता है ना, you know उस चीज़ को इतना ज़्यादा अपने दिल पे मत लिया करो, ठीक है। थोड़ा सा लाइट एनर्जीज में रहना सीखो, थोड़ा सा जैसे मैंने कहा कि फ़न को अपनी लाइफ में ऐड करो। ये वक्त जो है ये ट्रांसफॉर्मेशन का वक्त आप लोग के जीवन में चल रहा है, ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं, ट्रांजिशन हो रहे हैं, you know changes आ रहे हैं लाइफ में, काम करने के तरीके में चेंजेस आ रहे हैं, या फिर जॉब करते हो तो जैसे काम बढ़ रहा है, थोड़ा सा प्रेशर आ रहा है। लेकिन आप जितना ज़्यादा अपने मन, मन को शांत रखोगे, जितना ज़्यादा रिलैक्स होके अपने काम को करोगे, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट सेवन डेज़ कैसे रहेंगे आप लोगों के लिए अगर मैं ये बात करूँ तो कुछ चीज़ें आपको थोड़ा सा परेशान कर रही हैं, because nine of wands है, नाइन ऑफ सॉर्ड्स है एंड सिक्स ऑफ सॉर्ड्स है। तो कुछ चीज़ें डेफिनेटली आपको थोड़ा सा परेशान कर रही हैं, थोड़ी सी एनजाइटी दे रही हैं। कुछ लोगों को उनका पास्ट बार बार ही याद आ रहा है, कुछ लोग फ्यूचर को लेके परेशान हो रहे हैं, कुछ लोग बदलाव को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आप you know अगर कुछ होता है ना, जो भी कुछ होता है वो किसी ना किसी रीज़न से होता है। तो ये जो एनर्जीज़ हैं ये टेम्परेरी हैं, ये बस कुछ समय की एनर्जीज़ हैं आप लोगों की लाइफ में। इसके बाद यहाँ पे सक्सेस आ रही है, यहाँ पे अबंडेंस आ रही है, यहाँ पे ग्रोथ आ रही है। जो भी पेन है या जो भी कुछ है, बस वो कुछ दो तीन दिनों का ही है जो आपको परेशान कर रहा है। तो यहाँ पे बस ये कहा जा रहा है कि परेशान नहीं हो भाई, ठीक है। आप अच्छी बुक्स को रीड करो या फिर आप कुछ अच्छी बातों को सुनो, या फिर I don't know but I am feeling like जैसे पर्टिकुलरली आप किसी गुरु को फॉलो करते हो, आप किसी गुरु को बहुत ज़्यादा मानते हो, या I don't know but किसी हीलर को बहुत ज़्यादा मानते हो, कोई कोच है आप उनको बहुत ज़्यादा मानते हो, आप उनकी बातों को फॉलो करते हो, जस्ट कनेक्ट विद देम, ठीक है। आप उनसे कनेक्ट करो, आप उनसे बातें कर सकते हो तो उनसे बातें करो, आपको अच्छा महसूस होगा, आपको अच्छा लगेगा। या फिर आप उनकी बुक्स पढ़ सकते हो, या फिर आप उनकी जैसे वीडियोस देख सकते हो, या कुछ भी आप वो करो, आपको अच्छा फील होगा। या फिर से आप समय समय पे किसी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, चर्च जो भी कुछ है वो आप जाते हो तब वहाँ पर जाओ, थोड़ी देर बैठो, थोड़ी देर ध्यान करो, थोड़ी देर मंत्र का किसी का भी जाप करो, प्रेयर करो, प्रार्थना करो, आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। बस ये चीज़ कही जा रही है कि आप बेवजह ऑप्शन टू थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो तो वो स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, because ये बदलाव तो होना ही था, ये तो होना ही था, <laughs> राइट। तो अभी खुशी खुशी you know अपनी जर्नी को एंजॉय करो, ऑप्शन टू ये कहा जा रहा है। बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है आप लोगों को, बहुत कुछ सीखोगे और सीख के ही तो आगे बढ़ोगे, राइट। तो चीज़ें इतनी ज़्यादा स्मूथ नहीं है, चीज़ें इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन बस जैसे कहा ना कि जो अच्छा लगता है वो करो। आपकी रीडिंग में मुझे बार बार ही बस यही मैसेज आप लोगों के लिए मिल रहा है और पेज ऑफ कप्स भी यही कह रहा है कि खुद को लाइट एनर्जीज में रखो, खुद को फन एनर्जीज में रखो, खुद से प्यार करो, सब कुछ अच्छा होगा। यहाँ पे कुछ लोग अगर अम, बस ये कहा जा रहा है कि अपनी माँ के साथ जुड़ो, आपकी माँ ही आपकी हीलर हो सकती हैं, आपकी मेंटर हो सकती हैं, आपकी गुरु हो सकती हैं, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है, ठीक है। चलिए और देखते हैं ऑप्शन टू कैसा है यहाँ पे, कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। फिर से कैंडल बुझ गई, ओके। <laughs> चलिए देखते हैं ऑप्शन टू।
Walking away, interesting option first में भी था ये कार्ड। और यहाँ पे बस मुझे वॉक अवे किससे नज़र आ रहा है कि अपनी एंजाइटी, अपनी स्ट्रेस से वॉक अवे करो, ठीक है। खुशियों की तरफ आगे बढ़ो, लव एंड लाइट की तरफ आगे बढ़ो। डेली बेसिस पे थोड़ा ध्यान ज़रूर करना आप लोग, ठीक है, ध्यान ज़रूर करना, ओके। फोर चक्रा और ये वाला कार्ड भी ऑप्शन फर्स्ट में था। ऑप्शन टू आप लोग चाहो तो एक बार ये ऑप्शन फर्स्ट वाली रीडिंग भी देख सकते हो, हो सकता है कुछ मैसेजेस वहाँ पर हों आप लोगों के लिए। The garden and the gate, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, अपने मन के डर को दूर करो, ठीक है। अभी जैसे मैंने कहा कि आगे तो बढ़ना ही है, सपने देखे हैं तो उनको पूरा तो करना ही है। तो अब जब सोच लिया है आगे बढ़ने का, तो अब अपने डिसीजंस पे डाउट नहीं करना है, अब बस अपना हंड्रेड परसेंट यहाँ पर देना है। फोर्थ चक्रा का मैसेज है कि अपने हार्ट चक्रा को हील करो, तभी जो चीज़ें मैनिफेस्ट कर रहे हो ना वो मैनिफेस्ट कर पाओगे। सो हार्ट चक्रा को यहाँ पे हील करो, ओके। आप लोग रोज क्वार्ट्स और ग्रीन एवेंचरिन साथ में वियर करना, ठीक है। मैं दिखाती हूँ। सो ये है रोज़ क्वार्ट्स एंड ये है ग्रीन एवेंचरिन। ये, ये आप, ये दोनों ही क्रिस्टल आपके हार्ट चक्रा को हील करेंगे, आपकी लव लाइफ, आपके करियर के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। तो आप इन दोनों को ही साथ में वेयर करो, बाकी आपकी चॉइस है, लेकिन वेयर करोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। और शायद कुछ लोग तो ऐसे हैं जो यहाँ पे रोज़ क्वार्ट्स को ऑलरेडी वेयर करते हैं, राइट। मुझे बताइएगा ऑप्शन टू। चलिए और देखते हैं यहाँ से और कुछ क्या guidance है। Option two, surrender to the divine. और यहाँ पे पूरा मैसेज मुझे ये मिला है कि जो भी आपकी कंसर्न्स हैं, जो भी परेशानियाँ हैं, जो भी आपके डर हैं, वो जो you know ईश्वर के चरणों में उनको सरेंडर कर दो, यूनिवर्स के आगे वो सरेंडर कर दो और बस अभी आगे बढ़ो। पीछे मुड़ मुड़ के बार बार नहीं देखना है अपने पास्ट को, या कभी आपकी लाइफ में जैसे फेलियर रहे, कभी जो भी कुछ रहा, भाई सब लोग फेलियर के साथ ही आगे बढ़ते हैं, है ना। तो यहाँ पे ऐसा है कि अपने अंदर की जो भी नेगेटिविटी है, सी नेक्स्ट कार्ड यही कह रहा है कि अपने अंदर की नेगेटिविटी को रिलीज़ करो, ठीक है। रिलीजिंग यहाँ पे करना है। आप लोग ये एफर्मेशन भी दे सकते हो, I release all my doubts, all my fears, all my insecurities, या जो भी कुछ चीज़ें हों, ठीक है। आप ये एफर्मेशन अपने लिए ज़रूर से यूज़ कर सकते हो। नीचे कमेंट बॉक्स में भी आई रिलीज़ करके आप अपनी लाइफ में क्या-क्या रिलीज़ करना चाहते हो इस रीडिंग को देखते देखते ज़रूर सोचना और कमेंट बॉक्स में टाइप करना, ठीक है।
ये, ये आपको थोड़ा सा करना है भाई, ये सोचना है आपको, कमेंट करना है और फिर आप उसको रिलीज़ करने के ऊपर काम करना। I release all my negativity, ठीक है, I release my insecurities, I release my doubts, I release my fears, I release my attachments, ठीक है। तो जो भी कुछ है भाई आपको ढूंढना है आपके अंदर क्या है ऐसा। एक और कार्ड देख लेते हैं, कम्युनिकेशन is की। तो यहाँ पे बातचीत से बहुत सारी जो भी प्रॉब्लम्स आप लोगों की लाइफ में चल रही हैं उनके सोल्यूशन आप लोगों को मिल सकते हैं। तो बातचीत करो भाई, ठीक है, ये कहा जा रहा है यहाँ पे। और साथ में कम्युनिकेशंस के ऊपर काम भी करो, अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर भी यहाँ पे, अम, साथ के साथ काम करो, ऑप्शन टू, ओके। और यहाँ से लास्ट देख लेते हैं क्या guidance है, option two, wolf, be independent but work together. तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है भाई कि आप हर किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीदें जोड़ लेते हो, अटैचमेंट जोड़ लेते हो, है ना, बहुत ज़्यादा सब पे ही जैसे एक बार में ही ट्रस्ट करने लग जाते हो। लेकिन हम किसी के साथ भी you know कितना अटैच हो रहे हैं, कितना हमें शेयर करना है, कितना हमें डिपेंडेंट होना है, वो भी एक लिमिट होती है। कहते हैं ना हर रिश्ते की भी एक सीमा होती है, राइट। तो यहाँ पे थोड़ा सा इन चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। ये दुनिया आपके जैसी नहीं है, सब लोग आपके जैसे नहीं हैं, सबका अलग सोचने समझने करने का तरीका होता है। और जब चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं होती हैं तो आपको हर्ट हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि सबके साथ भी रहो लेकिन डिपेंडेंट किसी पे मत हो जाओ। ईगल, सीज अपॉर्चुनिटीज करेजियसली। तो यहाँ पे कुछ अपॉर्चुनिटीज नेक्स्ट सेवन डेज में आप लोगों के सामने आकर रहेंगी। ये एनर्जीज को क्लेम करना और आपको करेजियसली बिना डाउट के, बिना फियर के आगे बढ़ना है, उनको अवेल करना है, नहीं तो फिर वो चली जाएंगी, फिर बाद में रिग्रेट रह जाएगा, ऑप्शन टू। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि सक्सेस की तरफ, खुशियों की तरफ, अम, अपनी लाइफ के एक न्यू चैप्टर की तरफ आगे बढ़ो, डाउट मत करो, ओके। सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। I hope आप लोगों को अच्छी लगी होगी। फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा अपना, कैसी लगी ये रीडिंग, कितना रेजोनेट किया आपसे, और अगर इसने हेल्प किया हो ज़रूर लाइक कर देना इस रीडिंग को याद से, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड अगर आप लोग crystals परचेज करना चाहते हो, पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो, तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल भी कर सकते हो। दोनों के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। स्कैमर से सावधान रहें। मैं अपना नंबर कभी भी कमेंट बॉक्स में शेयर नहीं करती हूँ। सो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।